Welcome to exam theory. तो मैं आप लोगों के लिए फिर से लेकर आया हूँ नई vacancy CSIR junior secretariat assistant और stenographer का। तो हम लोग इस वीडियो में सभी जानकारी इस वैकेंसी के बारे में जानेंगे, तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। जिन स्टूडेंट ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर जितने भी वीडियो आते हैं उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। स्टडी से संबंधित नोट्स या पीडीएफ पाने के लिए आप हमें इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक सभी जगह शेयर जरूर करें। तो ये है इस वैकेंसी का official website W W W dot I I C B dot R E S dot in. तो ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वैकेंसी से रिलेटेड जितना भी आपको अपडेट मिलेगा आपको इसी वेबसाइट से जो कि मिलने वाला है, और आप फॉर्म भी इसी वेबसाइट पर जाकर फिल कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ पर से हम लोग जानेंगे कि कब से आप ये फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और इसका जो लास्ट डेट है वो कब है। तो इसका जो ओपनिंग डेट है वो है चार आठ दो हज़ार बाईस से, जो कि आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसका जो लास्ट डेट है वो है ट्वेंटी फोर अगस्त टू थाउजेंड बाईस। तो दो हज़ार बाईस तक है जो कि आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर से हम लोग जानेंगे कि एप्लीकेशन फ़ी इस फॉर्म को भरने में कितना पैसा लगेगा। तो U R O B C candidate के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ है। S C S T P H candidate और फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर कोई भी फ़ी नहीं है। और जो आपका फ़ी पेमेंट का जो मोड है वो ऑनलाइन आप इस फ़ी को पेमेंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर से हम लोग जानेंगे कि आपका एग्जाम प्रोसीजर क्या रहने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले है जो कि यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा, junior secretariat assistant के लिए यहाँ पर Typing होगा और stenographer के लिए Steno होगा। और जो आपका लास्ट एग्जाम प्रोसीजर है वो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी होगा। तो सबसे पहला जो आपका पोस्ट है वो है junior secretariat assistant का। इसमें हम लोग इसके number of post, pay level, essential qualification और आपका अपर एज लिमिट क्या होने वाला, ये सभी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। यहाँ पर तो यहाँ पर जो सबसे पहला जो पोस्ट है आपका junior secretariat assistant जनरल में आपका जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो है आठ, यूआर कैंडिडेट के लिए यहाँ पर छः सीट है, एससी के लिए एक और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक सीट है। नेक्स्ट पोस्ट है आपका junior secretariat assistant S and P, जो कि आपका इसका फुल फॉर्म होता है स्टोर एंड परचेज के लिए। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें है दो, अनरिजर्व दोनों सीट है जो कि यूआर कैंडिडेट के लिए है। और तीसरा पोस्ट आपका junior secretariat assistant F and A finance and accounts के लिए यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो तीन है, तीनों है जो कि आपका यूआर कैंडिडेट के लिए है, उसमें से भी एक आपका एक सर्विसमैन के लिए है।
अगर हम बात करें यहाँ पर कि junior secretariat assistant का पे लेवल क्या होगा, तो यहाँ पर जो आपका पे लेवल है वो टू है, जिसका कि आपका नेट ग्रॉस सैलरी जो आपका बनेगा वो बनेगा थर्टी थाउजेंड। इसेंशियल Qualification आपका होगा यहाँ पर टेन प्लस टू। तो अगर आप टेन प्लस टू पास है तो आप इस फॉर्म को यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके लिए जो कि आपका यहाँ पर Typing भी चाहिए, जो कि अभी से भी आप यहाँ पर Typing सीख सकते हैं, क्योंकि जो Typing है वो आपका सेकेंड स्टेज है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर समय बहुत ज़्यादा मिलेगा, तो आप लोग अभी से Typing है जो कि यहाँ पर सीख सकते हैं। इसके लिए जो Age है आपका यहाँ पर 28 ईयर्स है जो कि चाहिए। जो मैक्सिमम Age है वो आपका 28 ईयर्स है। सभी कैटेगरी के लिए अलग अलग रिलैक्सेशन भी यहाँ पर दिया गया, इसके बारे में हम लोग आगे जानेंगे। नेक्स्ट अब हम लोग इसका Syllabus और जो आपका Exam Pattern है वो हम लोग यहाँ पर जानेंगे। तो junior secretariat assistant के लिए यहाँ पर दो पेपर होगा, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन है जो कि आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा और जो आपका मेरिट लिस्ट है वो आपका पेपर टू पर बनेगा। यहाँ पर जो मीडियम ऑफ क्वेश्चन होगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा, इंग्लिश पेपर को छोड़कर। यहाँ पर जो आपका स्टैंडर्ड ऑफ एग्जाम होगा वो क्लास ट्वेल्व का है जो कि वेस्ट है, जो कि यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर 200 क्वेश्चन होगा और इसके लिए आपको जो समय दिया जाएगा वो टू एंड हाफ आवर्स का यहाँ पर समय दिया जाएगा। अब यहाँ पर से हम लोग जानेंगे कि पेपर वन में क्या-क्या पूछा जाएगा। तो पेपर वन में आपको जो टाइम अलॉट किया गया है वो है 90 मिनट्स। इसमें आपसे मेंटल एबिलिटी टेस्ट है जो कि पूछा जाएगा। इसमें आपसे general intelligence, quantitative aptitude, reasoning, problem solving, situational judgement, इन सभी सब्जेक्ट से जो कि यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा। टोटल नंबर ऑफ जो क्वेश्चन होगा वो 100 होगा और जो आपका टोटल मार्क्स है वो आपका यहाँ पर 200 मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा। और यहाँ पर कोई भी Negative Marking है जो कि नहीं रहेगा, जो कि आप लोगों के लिए एक अच्छी बात है। पेपर टू में जो कि आपका यहाँ पर वन आवर्स का ये पेपर होगा। इसमें आपसे दो सब्जेक्ट से यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज से। जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होगा वो 50 होगा जनरल अवेयरनेस से और इंग्लिश लैंग्वेज में भी यहाँ पर 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो आपका मैक्सिमम मार्क्स होगा वो आपका दोनों में यहाँ पर 150 मार्क्स का होगा और इसमें Negative Marking आपका पेपर टू में है। वन निगेटिव मार्क है जो कि यहाँ पर हर गलत आंसर पर यहाँ पर आपका एक नंबर है जो कि कटेगा दोनों सब्जेक्ट में। तो ये था आपका junior secretariat assistant का Exam Pattern और Syllabus. यहाँ पर अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे Age लिमिट के बारे में। तो यहाँ पर कुछ कुछ कैटेगरी के लिए यहाँ पर Age रिलैक्सेशन है जो कि दिया गया है, जैसे कि S C S T category के लिए यहाँ पर फाइव इयर्स का यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर तीन साल का यहाँ पर Age रिलैक्सेशन है जो कि दिया गया है। अगर आप P W B D candidate है तो यहाँ पर पंद्रह साल का यहाँ पर Age रिलैक्सेशन दिया गया है एस सी एस टी के लिए और तेरह साल का रिलैक्सेशन दिया गया ओ बी सी कैंडिडेट के लिए। तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट पोस्ट है आपका जूनियर stenographer का।
इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो चार पोस्ट है। यूआर कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक है जो कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, और इसमें आपका blindness and low vision candidate के लिए भी यहाँ पर एक सीट है जो कि रिजर्व किया गया है। तो stenographer के लिए यहाँ पर चार पोस्ट है। यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर पे लेवल का, तो पे लेवल यहाँ पर आपका फोर है, जिसमें कि आपका नेट जो ग्रॉस सैलरी यहाँ पर आपका बनने वाला है वो है थर्टी एट थाउजेंड। इसके लिए एसेंशियल Qualification जो आपकी योग्यता है वो आपका यहाँ पर टेंथ प्लस टू है जो कि यहाँ पर होना चाहिए, और साथ में आपका आपके पास Steno का स्किल है जो कि यहाँ पर रहना चाहिए। तो अगर आपने अभी तक नहीं सीखा है तो अभी भी सीख सकते हैं Steno. इसके लिए जो आपका अपर एज लिमिट है वो ट्वेंटी सेवन ईयर्स है जनरल कैटेगरी के लिए, और इसी तरह जो कि आपका ओबीसी और एससी एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पर एज रिलैक्सेशन है जो कि यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट अब हम लोग इसके Syllabus के बारे में चर्चा करेंगे। तो जो आपका मीडियम ऑफ क्वेश्चन होगा वो बिलिंगुअल होगा, इंग्लिश और हिंदी में दोनों में यहाँ पर पूछा जाएगा, इंग्लिश सब्जेक्ट को छोड़कर। स्टैंडर्ड ऑफ जो आपका एग्जाम होगा वो टेन प्लस टू होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर आपसे टू हंड्रेड क्वेश्चन है जो कि पूछा जाएगा, और टाइम अलॉट किया जाएगा टू आवर्स का, और two hours forty minutes candidate है जो कि एलिजिबल फॉर स्क्राइब यहाँ पर आपका समय दिया जाएगा मिलाकर। यहाँ पर जो आपसे तीन सब्जेक्ट से यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा, general intelligence and reasoning, general awareness और इंग्लिश लैंग्वेज से, इन तीनों सब्जेक्ट से यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। रीजनिंग में आपसे पचास प्रश्न का क्वेश्चन पूछा जाएगा, पचास मार्क्स का। जनरल अवेयरनेस में पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के, इंग्लिश में सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के यहाँ पर पूछा जाएगा। टोटल मिलाकर यहाँ पर आपसे दो सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा, और तीनों सब्जेक्ट में आपके यहाँ पर जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स है जो कि डिडक्ट किया जाएगा सभी गलत आंसर पर। फिर यहाँ पर जो आपका नेक्स्ट स्टेज होगा इसके बाद पेपर के बाद वो आपका होगा प्रोफेंसी टेस्ट, जिसमें कि आपसे the candidate will give one dictation for the ten minutes in English और हिंदी। इसके लिए आपको यहाँ पर अस्सी वर्ड पर मिनट से जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में यहाँ पर Steno है जो कि आपको यहाँ पर करना होगा, और इसके ट्रांसक्रिप्शन के लिए इंग्लिश में आपसे पचास मिनट का समय दिया जाएगा, सत्तर के स्पीड से यहाँ पर आपको करना है। और यहाँ पर हिंदी लैंग्वेज के लिए यहाँ पर टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा सिक्सटी फाइव, और जो आपका time duration for the candidate eligible for scribe यहाँ पर है वो आपका नाइन्टी मिनट्स है। तो ये था आपका stenographer का प्रोफिशिएंसी टेस्ट। जो आपका प्रोफेंसी टेस्ट होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके लिए कोई भी नंबर है जो कि आपका मेरिट लिस्ट में नहीं जुटने वाला। जो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट है वो आपका जो आपका रिटन एग्जाम हुआ था उसी के बेसिस पर है जो कि यहाँ पर आपका मेरिट लिस्ट बनने वाला। और जो लास्ट पॉइंट है आपका, the merit list will only comprise of those candidate who have qualified the proficiency test. तो अगर आप प्रोफेंसी टेस्ट पास है तभी है जो कि आपका यहाँ पर मेरिट लिस्ट में जो कि आपका यहाँ पर नाम आएगा।
तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट जरूर करें। स्टडी से संबंधित नोट्स या पीडीएफ पाने के लिए आप हमें इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक सभी जगह शेयर जरूर करें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।